किसान भाइयों नमस्कार, मेरा नाम गोविंद पटेल है और स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं आज आपको जो है खेती से रिलेटेड चार पांच ऐप के बारे में बताने वाला हूं, जो कि फ्री है और साथ ही साथ जो किसानी से रिलेटेड है और हमारे बहुत सारे काम को जो है यह आसान कर देता है, रोज़मर्रा की जो ज़िंदगी रहती है खेतीबाड़ी से संबंधित। तो सबसे पहले जो ऐप की मैं कैटेगरी जो आप देख रहे हैं स्क्रीन में, पाँच छः ऐप है जो लगभग बहुत अच्छा है और ये फ्री है। आप इसको प्ले स्टोर से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और सब एंड्रॉयड में चलता है। सबसे पहले जो ऐप है वो है कृषि ई। कृषि ई जैसे कि आप देख रहे हैं ये महिंद्रा और स्वराज दोनों ने मिलकर इसको अच्छा ऐप है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ नीचे इसमें खाता है, आप इसमें लेन देन जो है आप अपने नंबर के हिसाब से किसको कितना पैसे दिए क्या दिए। साथ ही साथ इसमें जो फसल के हिसाब से, जैसे कि आप इसमें देख रहे हैं रबी धान 2022 जो कि मेरा अभी का है, तो इतने जो है मैंने अभी इसमें खर्च कर चुके हैं। साथ ही साथ इसमें जो है अब जो भी करते जाते हैं खर्चे, जैसे कि आपने कुछ खर्चा किया तो आप उसको ऐड कर सकते हैं, कुछ कुछ बेचा तो उसको भी आप जोड़ सकते हैं, तो आपका जो प्रॉफिट लॉस को वो बताते रहता है। तो इस तरीके से ये रहता है। साथ ही साथ आप इसके दूसरे सेक्शन में सलाह भी मिलती है, जो कि आपके फसल के हिसाब से आपको कितना एमओपी क्या क्या डालना है, ये सारा चीज़ का विवरण मिलता है। साथ ही साथ आप निदान सेक्शन में जाते हैं तो यहाँ पे रोग के बारे में डिटेल जो है जानकारी, उसके लक्षण क्या रहते हैं, उसके लिए हम लोग क्या सावधानी उपाय, ये सारा चीज़ जो है इसमें दिया रहता है। काफ़ी अच्छा ऐप है ये, जो कि मेरा खुद का ऐप है और इसमें जो है आपको पेस्टिसाइड से रिलेटेड जानकारी मिलती है। आ, ये यह जो ऐप है मैंने इसको खुद डेवलप किया हुआ है, तो इसमें आप इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड, बायो, जैविक, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर, ये सारा चीज़ को आप उसको देख सकते हैं। आप उसमें क्लिक करते हैं तो उसमें रिलेटेड सारा चीज़, कितना डोज है, किस किस फसल में काम देता है। जैसे कि आप इंसेक्टिसाइड के सेक्शन में जाते हैं तो इसमें दो तीन कैटेगरीज हमने करके रखा है, एक सिंगल फार्मूला वाला, मिक्स फार्मूला वाला, साथ ही साथ जो है ये फसल से भी रिलेटेड आप इसको कर सकते हैं। जैसे कि आप मिक्स फार्मूला सेक्शन में जाते हैं तो जैसे कि एसेफेट और इमिडाक्लोप्रिड का एक कॉम्बिनेशन आता है, बहुत ही अच्छा दवाई रहता है। तो इस तरीके से इसमें जो है कॉम्बिनेशन आपको मिल जाएगा। जब आप इसको इंस्टॉल करेंगे, देखेंगे तो आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। अब उसके बाद जो है तीसरे नंबर पे जो आती है वो है गूगल अर्थ। अब आप बोलेंगे यार ये तो मैप है, मैप का किसान के रिलेटेड क्या काम, तो इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। देखिए जैसे कि गूगल अर्थ है, इसमें जो है आप किसी चीज़ को नाप सकते हैं, आप अपनी ज़मीन को है अच्छे तरीके से, आप यहाँ पर आप जो देख रहे हैं मेजरमेंट में आपने गए तो जैसे कि मुझे ये छोटे से खंड को जो है मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, इसको जो है मेरे को नापना है, तो यहाँ मैंने एट पॉइंट किया और यहाँ पे भी जाके एट पॉइंट किया, यहाँ पे एट पॉइंट और यहाँ पे मतलब कि मैं आपको ओवरव्यू बता रहा हूँ, थोड़ा इधर उधर हो सकता है, है ना। तो जैसे कि ये एट पॉइंट कर दिया और यहाँ पे जाके मैं एट पॉइंट कर दिया, तो ये जो है यहाँ पर आप देख रहे हैं लगभग बावन डिसमिल का है, एक एकड़ से कम है। और यहाँ पे जो है आप चेंज भी कर सकते हैं, एकड़ से आप हेक्टेयर में भी कर सकते हैं, मैं बहुत सारा चीज़ इसमें दिया रहता है। और फीट में कर सकते हैं, मीटर में कर सकते हैं, यार्ड में, माइल में, ऐसे बहुत चीज़ कर सकते हैं। तो इससे क्या है कि आपको जो आपकी ज़मीन जो है नापने में आसानी होगी और ये जो है गूगल का प्रोडक्ट है।
अब इसको भी हम लोग बेक हो जाते हैं। इसके बाद चौथे नंबर पे जो आती है वो है Whether & Radar. मतलब कि यह भी काफ़ी अच्छा है, वेदर के लिए आपको ना बहुत अच्छा ये चीज़ जो है देता है। आपके यहाँ का जो वेदर वगैरह में क्या दिक्कत है, कितने दिन का है, टुडे टुमारो, ये सारा चीज़ जो है आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। बहुत ही अच्छा है, पंद्रह दिन का जो इसमें वो दिखा देता है। थोड़ा सा ऐड आएंगे इसमें, है ना। उसके बाद जो है अगला जो ऐप है वो है स्मार्ट टूल। ये स्मार्ट टूल का जो ये यूनिट सेक्शन, ये मेरा बहुत काम आता है। इसमें आप क्या कर सकते हैं कि जैसे कि आपको किसी एरिया को नापना है, जैसे कि किसी ने बोला कि यार मेरा जो ज़मीन है point zero two five hectare में है, है ना, तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे यार वो कितना एकड़ है, कितना क्या है। तो आप नीचे देखेंगे वो लगभग जो है छः, मतलब छः साढ़े छः डिसमिल लगभग उनकी वो ज़मीन है जो उसने बोला zero point zero two five जो उसने हेक्टेयर बोला। तो ऐसे जो डेटा आते हैं हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, तो उस सेक्शन में ये काफ़ी अच्छा काम आता है। साथ ही साथ आप कई बार ना जैसे कि आप सुनते हैं कि यार एक हेक्टेयर खेत में आपको इतना देना है, एक हेक्टेयर, तो एक हेक्टेयर जैसे कि हमने कर दिया तो एक हेक्टेयर में आप देखेंगे कि वो मतलब कि दो पॉइंट सैंतालीस एकड़ होता है, उसको हम लोग ढाई एकड़ बोल देते हैं, ढाई एकड़ होता है। साथ ही साथ स्क्वायर मीटर में दिया है, स्क्वायर फीट में दिया है, स्क्वायर सेंटीमीटर में भी दिया है, तो गुंटा में दिया है, सेंट में दिया है, बीघा में, ऐसे सारे चीज़ जो है इसमें दिया रहता है। और इसमें आप लंबाई को भी ले सकते हैं कि मतलब किसी ने बोल दिया कि मुझे पाँच फीट, मतलब मुझे पचास फीट चाहिए यार पाइप बोल के, है ना, किसी ने बोल दिया कि आपको मेरे को पचास फीट चाहिए, तो आप उसमें कंफ्यूज कितना मीटर होता है यार पचास फीट बोले तो पंद्रह पॉइंट चौबीस मीटर, जैसे कि छः सौ इंच होता है, पचास फीट होता है, उनचास पॉइंट फीट इंच में रहता है, ऐसे बहुत सारे चीज़ इसमें दिया रहता है। काफ़ी अच्छा ये है और बहुत चीज़ इसमें दिया है। अगले नंबर पे आती है अपना Kheti ki Pathshala App। Kheti ki Pathshala App में भी, ये भी हमारा ही ऐप है और इसमें जो है कुछ कैटेगरीज हमने करके रखी है, जैसे कि कीट की जानकारी सेक्शन में ये जितने भी कीट वगैरह जो आप देख रहे हैं तो इसके बारे में आप जान सकते हैं। जैसे कि आपने देखा कि ये जो थ्रिप्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तो इसको आपने क्लिक किया तो उसके लक्षण आपको दिखेंगे, साथ ही साथ उसके प्रबंधन में आपको क्या-क्या दवा वगैरह का डालना है वो सारा चीज़ आपको मिल जाएगा। इसी के साथ साथ जैसे कि हम लोग ये जो आ, आ, क्या बोलते हैं ये, इसी के साथ साथ हम लोग तना भेदक कीट को देख लेते हैं बैंगन का, तो इसका जो ये सारा चीज़ लक्षण दिखता है इसके नियंत्रण करने की, इसमें बहुत सारे जो दवा वगैरह के बारे में बताया गया है। इसी तरीके से इसमें रोग की जानकारी में आपको रोग से भी रिलेटेड, मतलब फंगस जनित, कौन सा बैक्टीरिया जनित है, कौन सा वायरस जनित है। जैसे कि हम लोग फंगस जनित बीमारी में जाते हैं तो ये सारा चीज़ जिसमें आप लिस्ट में देख रहे हैं सब फंगस जनित हो जाती है। बैक्टीरिया जनित में जाते हैं तो ये सारा चीज़ बैक्टीरिया से रिलेटेड हो जाती है, वायरस से, ये सारा चीज़ वायरस से रिलेटेड जो होते हैं बीमारियाँ, वो सारा चीज़ इसमें दिया रहता है, उसके निदान भी दिया रहता है। बहुत ही अच्छा ऐप है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में दे दे रहा हूँ। उसके बाद लास्ट में ग्रामोफोन।
ये भी एक काफ़ी अच्छा ऐप है, इसमें भी जो है बहुत सारा चीज़ें की जानकारी रहती है और साथ ही साथ जो है आपको इसमें मतलब कि फसल से रिलेटेड प्रोडक्ट भी मिलते हैं, सलाह भी मिलते हैं, कमेंट वगैरह भी, ये सारा चीज़ जो बीमारी वगैरह लोग डालते रहते हैं, तो उससे क्या है कि बहुत सारा जो है जानकारी मिलती है। कुल मिला के ये जो पाँच छः सात आप जो ऐप जो देख रहे हैं ये बहुत ही अच्छा ऐप होता है और इसको हर किसान के मोबाइल ऐप में होनी चाहिए। मैं इसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी दे दे रहा हूँ, कमेंट सेक्शन में भी दे दे रहा हूँ, वहाँ से आप इसको जो है प्ले स्टोर से डाउनलोड करके आप अपना काम को जो है कर सकते हैं। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। इस ऐप से आपको कैसा लगा इसके बारे में आप डिटेल नीचे में कमेंट जरूर करें। फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।